एक गाउ में खंडरों के पास एक कुवा था, एक व्यक्ति उस कुवें के पास से गुजर रहा होता है, तभी उसे कुवें से बहुत तेज चमकती हुई रोशनी दिखाई देती है, फिर वह उस कुवें में जाक कर देखता है, तो उसे कुछ चमकती हुई चीज दिखाई दे अरे ये क्या चीज है ये तो बिल्कुल सोने की तरह लग रही है फिर वह सूखे हुए पेड़ की मदद से कुए में उतर जाता है अरे वाह वाह ये तो सोने का सिक्का है लगता है मेरे हाथ कोई खजाना लग गया है फिर वह सूखी हुई डंडी की मदद से वहां खुदाई क अरे वाह मेरा शक तो सही निकला मैं तो सच में माला माल हो गया। फिर वह और सिक्को के लालच में और गहरा गढ़ा खोद देता है। तभी उस गढ़े में से एक हीरे की अंगुठी मिलती है। वह उस हीरे की अंगुठी को खीचने की कोशिश करता है। तो अंगुठी के साथ साथ पूरा का पूरा हाथ ही बाहर निकल आता है। यह देख कर वह बहुत घबरा जाता है। और उस हाथ से अंगुठी निकाल कर जल्दी से पेड़ की मदद से कुए से बाहर निकल जाता है। और वहां से भाग जाता है, फिर एक दिन उस कुएं के पास से गुजर रहा होता है, इतनी तेज रोश्णी देख कर वह चौक जाता है, और कुएं में जाकने लगता है, तभी वह खूनी हाथ उसे कुएं के अंदर जीश देख रहा है। अरे कोई मुझे बचाओ, अरे बचाओ, बचाओ, एए, मेरी अंगूठी मुझे वापस लोटा दे, वरना तेरी टुकडे टुकडे करके खा जाओंगा। कंकाल भाई, मैं तो सिर्फ इस कुएं में जाक कर देख रहा था, मुझे नहीं पता आपकी संगूठी की बात कर रहे हो, कंकाल भाई, मुझे जाने दो जूट मत बोल, तुने ही मेरी अंगूठी चुराई है, उसे मुझे अभी के अभी वापस कर दे, हाँ हे भगवान, अब मैं इस कंकाल को कैसी यकीन दिलाओं, कि इसकी अंगूठी मैंने नहीं चुराई, रहे कंकाल भाई, मेरे विश्वास करो, मैं सच बोल रहा हूँ, चाहे तो मेरी तलासी ले लो अगर तुने मेरी अंगूठी नहीं चुराई, तो फै किस ने चुराई है, जल्दी उसका नाम बता हे कंकाल जी, मुझे नहीं पता कौन कम बकत, आपकी अंगूठी चुरा कर भाग गया है हे भगवान, आज तो बाल-बाल बचिया, लेकिन वह हाथ किसका हो सकता है, अरे यार, कहीं वह हाथ किसी भूठ प्रियत का तो नहीं था, हे भगवान, कहीं मुझे कोई गल्ती तो नहीं हो गई अजी, ये आपके हाथ में क्या है, अरे वाह, आप तो बड़े छुपे रुस्तम निकले जी ये अंगूठी मैं तुम्हारे लिए ही तो लाया हूँ, अरे मर गया अरे, ये कंकाल तो मुझे जान से मार डालेगा अरे कंकाल भाई, मुझे छोड़ दो, मुझे मारने से तुम्हे तुम्हारी अंगूठी वापस थोड़े न मिल जाएगी भाई, मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारी अंगूठी ठूणने में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, मुझे एक दिन का वक्त दे दो, मैं तुम्ह तेरे टुकडे टुकडे करके तुझे खा जाऊंगा ठीक है कंकाल जी मैं कुछ भी करके आपको आपकी अंगूठी वापस ला कर दूँगा फिर राजू कुए से निकल कर दुम दबा कर वहां से सीधा अपने गाउं भाग जाता है फिर सुभे होने कर सीमा पूरे गाउं की औरतों को अपने अंगूठी दिखा दिखा कर उन्हें जलाने लगती है अजी आपको कुछ पता भी है गोपी ने अपनी पत्नी को इतनी कीमती अंगूठी तौफे में दी है और एक आप है जो आज तक तौफे में एक फूल भी तोड़ कर नहीं दे पाए अभी के अभी यहां से भाग जा वैसे ही मेरा दिमाग खराब हो रखा है और तुछे तौफे की पड़ी है जब देखो चिक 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 करती रहती है चल भाग यहां से यह कैसे हो सकता है वह भूका गोपी तो लोगों से उधार मांगता फिरता है फला उसके पास इतनी कीमती अंगूठी खरीदने के पैसे कहां से आए जरूर दाल में कुछ काला है फिर वह भागता भागता गोपी के घर पहुच जाता है ऐ गोपी कहा है जल्दी बाहर निकल अरे अरे ये चोर चोर क्या लगा रखा है सही तो कह रहा हूँ जल्दी उस गोपी चोर को बाहर भेजो और जो तुम ये अंगूठी पहन कर पूरे गाउं में घूम रही हो ना ये वही अंगूठी है जो तुम्हारे पती ने उस कंकाल के हाथ से चुराई है अरे भाई क्या हो गया ये सुबह सुबह इतना शोर क्यों मचा रहे हो देखिए न ये कमबखत राजू बोल रहा है आपने ये अंगूठी किसी कंकाल की हाथ से चुराई है अरे नहीं नहीं ये तो मैं शहर से खरीद कर लाया हूँ ए राजू तेरी इतनी इम्मत मुझ पर चोरी का इल्जाम लगाता है मैं अच्छे से जानता हूँ जब से मैंने अपनी पत्नी को कीमती तौफा दिया है तब से तुम सब गाउवाले जले भुने बैठे हो इसी लि वहां आ जाती है और उसे परेशान देखकर उससे परेशानी का कारण पूछती है फिर राजू उसे पूरी बात बताता है अरे दैया रे दैया हम ये किस मुसीबत में फस गए अजी आप अभी के अभी उस सीमा से अंगूटी लेकर उस भूत को वापिस कर आओ नहीं तो र भागवान मैं गोपी के घर गया था लेकिन उन्होंने मुझे धक्के मार कर घर से पाहर निकाल दिया अजी मुझे लगता है वे इतनी आसानी से अंगूटी नहीं देने वाली मेरे पास इसकी एक तरकीब है फिर रात होते ही राजू और अनीता गोपी के घर के बाहर पहु अरे कैसे अगर हमने कोशिश भी की तो ये उठ जाएगी तुम सही कहती हो हम इसकी अंगूठी निकाल नहीं सकते मेरे पास एक तरकीब है क्यों ना हम इसे ही उठा कर उस कुएं के पास रख आए जहां वह भूत रहता है वह अपने आप इससे निपट लेगा फिर वह दोन धीरे से उसकी चारपाई को उठा लेते हैं और धीरे धीरे जंगल की ओर चल देते हैं कुछी देर में वह उस खंडर के पास पहुत जाते हैं फिर वहां पहुचकर वह उस चारपाई को कुएं के पास रख देते हैं अरे कंकाल जी आप कहा हो देखो मैं आपके लिए तोफ़ा लाया हूँ आप खुद ही बाहर आकर अपनी अमानत वापस ले लो चलो प्रीतम हमारा काम तो हो गया आप यहां से चल्दी से निकल लेते हैं फिर वह दोनों वहां से भाग जाते हैं और एक पेड़ के पीछे जाकर छुप जाते हैं अरे वाँ मैंने तो सिर्फ अपनी अंगोठी मागी थी वह गाओ वाला तो मेरे लिए एक और तफ़ा ले आया अहाँ प्रीतम तुम कहाँ चली गई अरे भाई तुमने मेरी पतनी को कहीं देखा है क्या हाँ भाई अभी अभी वो राजू और उसके पतनी तुम्हारी पतनी को चारपाए पर लेटा कर कहीं ले जा रहे थे मुझे लगा साथ तुम्हारी पतनी के तबियत खराब होगी ए भगवान कहीं वो दोनों उस खंडार की तरफ तो नहीं गए फिर वह भी भागता भागता उस गुए के पास पहुँच जाता है और वह और वहाँ पहुचकर हैरान रह जाता है अरे नास मिटो मेरी पतनी को उस भूत के हवाले क्यों कराए अरे मर गई रे ये मैं कहां आ गई कहीं ये कोई सपना तु नहीं है नहीं मेरी रानी ये कोई सपना नहीं है मैं ही तुम्हारा राजा हूँ तभी तो तुमने मेरी दी हुई अंगूठी पहनी है चलो अब कुए में चलते हैं अब से वही तुम्हारा नया घर है फिर वह कंकाल सीमा को अपने कंधों पर उठा लेता है और उसे कुए में ले जाता है अगर आप आगे की कहानी देखना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं